Hello students, welcome back Vidyamandir English class. और आज आप जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हो, the inventor who kept his promise. The inventor who kept his promise means क्या होता है? इन्वेंटर मीन्स होता है आविष्कारक। Who kept जिसने निभाया, his promise क्या, अपना वायदा, यानी एक आविष्कारक जिसने अपने वायदे को निभाया। अच्छा, आप ही बताएंगे कौन था वह। देखिए, जैसे हम लाइट में खड़े हुए हैं, आप भी लाइट में बैठे हैं, आवाज़ को सुन पा रहे हैं हमारी, तो ये सब आविष्कार किसने किए, क्या आप जानते हो? यदि आप जानते हो तो बहुत जल्दी आप चैट बॉक्स में लिखिए जरा उसका नाम। कौन था वह व्यक्ति? बिल्कुल ठीक, कौन था? Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने कि ये लाइट का आविष्कार किया, ग्रामोफोन का आविष्कार किया, जिसके सहारे हम बोलते हैं तो हमारी आवाज़ जो है वो गूंजती है, प्रतिध्वनित होती है, दूसरों को सुनाई देती है, हमको खुशी मिलती है, हम उसके थ्रू आवाज़ को सुनते हैं। ये सभी क्या है? ग्रामोफोन का काम है। लेकिन उन्होंने ये आविष्कार कैसे किया? देखिए, बहुत से बच्चे होते हैं जो लोग क्लास में बहुत अच्छा पढ़ने की कोशिश करते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस पुट अप करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे जो होते हैं वो टीचर्स की निगाह में इरिटेशन वाले बच्चे बन जाते हैं। यानी कि टीचर्स उनको ऐसा सोचते हैं कि जैसे कि ये बहुत मूर्ख बच्चा है, बहुत ही ज़्यादा ऊधमी बच्चा है, ये हमको बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पुट अप करता है। तो ऐसे बच्चे से कुछ टीचर्स जो होते हैं कट ऑफ होने लगते हैं। तो उसी प्रकार से एडिसन के भी साथ हुआ था। जब एडिसन जो थे स्टार्टिंग में जब स्कूल गए थे तो इनकी टीचर ने इनको ऐसा ही कुछ समझा था। तो क्या हुआ था वहाँ पर कि एक बार जब स्कूल में एडिसन थे तो एडिसन क्लास में बैठे हुए थे, उनकी टीचर उन्हें पढ़ा रही थी और टीचर ने पढ़ाते हुए कहा कि देखो, पक्षी हवा में उड़ते हैं। पक्षी हवा में उड़ते देखे हैं आपने? तो हवा में पक्षी उड़ते हैं, क्यों उड़ते हैं? क्योंकि उनके क्या होते हैं? पंख होते हैं। पंख क्या करते हैं? इस तरीके से पंख क्या करते हैं? फ्लिप करते हैं, फड़फड़ाते हैं, इसलिए वो पंख के सहारे हवा में उड़ जाते हैं। तो एडिसन के मन में एक नया क्वेश्चन आया कि एडिसन तुरंत खड़े हुए और उन्होंने पूछा कि मैम एक बात बताइए कि जो पतंग होती है, यानी कि बच्चे लोग जो मंजे के सहारे पतंग उड़ाते हैं, उस बारे में बात चल रही है, काइट्स के बारे में, कि पतंग होती है उसमें तो कोई फ्लिप पंख होते नहीं है, तो पतंग कैसे उड़ जाती है? टीचर को इसी बात को सुनकर गुस्सा आ गया। उन्हें लगा कि बच्चा हमारी मजाक बना रहा है और बच्चा बहुत शैतान ऊधमी किस्म का है। तो उन्होंने क्या किया, उनके माँ बाप को बुलाया और उनसे कहा कि आपका बच्चा पढ़ने के लायक नहीं है, आपका बच्चा बेकार है दिमाग से, और आप अपने बच्चे को स्कूल से निकाल लीजिए। माँ बाप ने बच्चे को स्कूल से निकाल लिया। इसके पीछे भी एक छोटी सी कहानी है, लेकिन वो आपके चैप्टर में नहीं दी गई है। कहानी यह है कि माँ बाप ने उस बच्चे को कभी नहीं बताया कि, यानी कि थॉमस एल्वा को कभी नहीं बताया कि उन्हें स्कूल से क्यों निकाला गया। तो ये बात की कहानी है, अलग है स्टोरी, इससे चैप्टर संबंधित नहीं है। तो घर आकर माँ जो थी अपने बच्चे की, यानी कि एडिसन की एक अच्छी अध्यापिका बनी, यानी कि वो हमेशा अपने बच्चे के लिए क्वेश्चंस के आंसर दिया करती थी और सेटिस्फाइड आंसर दिया करती थी। और एडिसन की भी एक खासियत थी, क्या थी कि जब तक वो सेटिस्फाइड नहीं हो जाता था अपने आंसर से, तब तक वो क्वेश्चन पर क्वेश्चन पुटअप करता ही रहता था। लेकिन माँ हमेशा उनके धैर्यपूर्ण आंसर दिया करती थी। अब होता क्या है, क्योंकि एडिसन क्या थे, एक्सपेरिमेंट्स करने के शौकीन थे, तो शुरू से ही उनके मन में कुछ ना कुछ खुरापातें चलती रहती थी। एक बार उन्होंने क्या देखा कि कुछ पक्षी जो हैं वो जमीन पर उड़कर आए और कुछ जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनको उन्होंने खाया और फिर उड़ के चले गए। एडिसन ने सोचा कि पक्षी इसलिए उड़ पा रहे हैं आकाश में कि वो कीड़े मकोड़े खाते हैं। अब उन्होंने क्या किया, देखिए हंसिए मत आप। अब उन्होंने क्या किया, ना घिनिए घिनघिनाइए, क्योंकि कुछ ऐसा ही करने वाले हैं एडिसन। एडिसन ने क्या किया, बहुत सारे कीड़े मकोड़ों को इकट्ठा किया, उनको पीसा, उनकी लुगदी बनाई, चटनी जिसे कहते हैं, आप बनाते हो चटनी मिक्सी में पीस के चटनी बनाई, और उसे क्या किया, पानी में उसको घोल दिया और उसे छन्नी से छान दिया। और अब क्या बन गया, वो एक मिक्सचर बन गया। क्योंकि उनके मन में क्या आ रहा था कि कीड़े खाने से ही पक्षी उड़ सके हैं। उसने क्या किया, वो जो मिक्सचर था वो अपनी सर्वेंट की लड़की को पीने को दिया और उससे कहा कि यदि तुम इस मिक्सचर को पी लेती हो तो क्या होगा, तुम भी पक्षी की तरह आकाश में उड़ने लगोगी। लड़की ने उस बात पर विश्वास कर लिया और उसने वो पी लिया। लड़की क्या हो गई, वो बीमार पड़ गई। अब एडिसन की मां ने उन्हें चेतावनी दी कि वो इस तरीके के आविष्कार आगे न करें। लेकिन एडिसन तो एडिसन थे, मन में खुरापातें नई नई चलती रहती थी। एक दिन एडिसन जो थे अपनी माँ के संग पोल्ट्री फार्म में गए, यानी कि मुर्गीशाला में गए। वहां जाकर उन्होंने देखा कि कुछ मुर्गियां जो है वो अंडों पर बैठी हुई हैं। उन्होंने अपनी माँ से पूछा कि ये मुर्गियां क्या कर रही हैं। माँ ने कहा कि ये मुर्गियां जो हैं वो अंडों को से रही हैं। यानी कि अंडा सेना किसे कहते हैं, यानी कि मुर्गी की जो गर्मी है वो अंडों को मिलेगी और उसमें से चूजे निकल आएंगे।
ठीक, एडिसन ने सुन लिया और फिर अपने मन में विचार करने लगे। क्या विचार किया कि जब मुर्गी अंडों को से सकती हैं तो मैं क्यों नहीं से सकता। अगले दिन उन्होंने क्या किया, एक दर्जन अंडों को लिया, घर में लाए और उस पर बैठ गए। अब सोचिए आप, जब अंडों पर कोई व्यक्ति बैठ जाएगा तो क्या होगा। क्या हुआ, उनका जो नेकर था, शॉर्ट्स था, वह क्या हुआ, सब गंदा हो गया और अंडे क्या हो गए, अंडे मसल गए, पिस गए, टूट गए सब। जब माँ ने देखा तो माँ ने बहुत सारी पिटाई उनकी की और आगे इस तरीके के एक्सपेरिमेंट करने के लिए मना किया। तो इस प्रकार से ये छोटे मोटे उनके घरेलू एक्सपेरिमेंट थे जो बचपन में वो किया करते थे। अब आगे की लाइफ थी, अब उनके क्योंकि एक्सपेरिमेंट करने के शौकीन थे इसलिए वो किताबों पढ़ने के भी बहुत शौकीन थे, बुक्स को भी वो पढ़ा करते थे। अब जितनी उनके पास अवेलेबल बुक्स थी उनको उन्होंने पढ़ लिया था और बुक्स खरीदने के लिए उनको पैसे की ज़रूरत थी। घर से भी जो खर्चा मिलता था उन्हें उसकी बुक्स खरीद कर उन्होंने एक छोटी सी लैब घर में ही लाइब्रेरी बना ली थी और प्रयोगशाला भी बना रखी थी जिसमें कि उन्होंने छोटी मोटी सामान भी बनाए हुए थे। अब आगे क्या होता है, लेकिन उन्हें और भी सामान की ज़रूरत थी प्रयोग अपने करने के लिए, इसलिए उन्होंने अपने माँ बाप से परमिशन मांगी कि उन्हें नौकरी करने की परमिशन दे दी जाए। पहले तो उन्होंने मना किया माँ बाप ने, लेकिन जब उन्हें उनका एक अच्छा कारण पता चला तो उन्होंने उन्हें परमिशन दे दी। तो एडिसन ने रेलवे में एक छोटी सी नौकरी अखबार बेचने की कर ली और डेट्रॉइट तक वो ट्रेन में जाया आया करते थे, अखबार को बेचते थे। अखबार को बेचते ही बेचते उन्होंने एक क्या किया, मालगाड़ी में डिब्बे में जो खाली पड़े रहते हैं उनमें एक छोटी सी अपनी प्रयोगशाला भी बना ली। प्रयोगशाला बनाने के बाद वो उनमें प्रयोग भी करते रहे और अखबार को बेचते रहे। धीरे धीरे उन्होंने अखबार बनाने की यानी प्रिंट करने की भी एक पुरानी मशीन खरीद ली, वो भी लगा ली और डेली प्रिंट करते और डेली अखबारों की खूब सारी प्रतियों को बेचते थे। और पहले दिन उन्होंने अपनी माँ $2 जब कमाए उन्होंने, तो अपनी माँ को $1 रात में दिया आके और माँ से कहा कि प्रतिदिन मैं आपको $1 रात को दिया करूँगा आकर। और उन्होंने ये वायदा निभाया भी। एक दिन क्या हुआ, जो ट्रेन थी जिसमें उन्होंने प्रयोगशाला बना रखी थी उसमें जो मालगाड़ी थी अचानक से उसने झटका लिया। जॉइंट कर रही थी, चल रही थी, धीमे धीमे चलती रहती है, लेकिन अचानक से क्या हुआ, उसमें झटका लगा और एक फास्फोरस का एक टुकड़ा था, बिट ऑफ फास्फोरस, वो क्या हुआ अचानक से फैल हो गया फर्श पर। आप जानते हो फास्फोरस का टुकड़ा अगर कहीं गिर जाए और किसी से टच हो जाए तो उसमें तुरंत ही आग पकड़ जाती है। तो <clears throat> phosphorus ने क्या कर लिया, आग पकड़ ली, क्योंकि अखबार बेचने वाले थे वो और प्रिंटिंग मशीन भी लगी हुई थी और इसलिए उस फास्फोरस ने क्या किया, तुरंत ही आग पकड़ ली।
अब आग बुझाई उन्होंने, लेकिन आग उनसे नहीं बुझी। बुझाते बुझाते आग जो थी वो दूसरी चीज़ों ने भी पकड़ ली। अब आग जलने लगी, वो बचाओ चिल्लाने लगे अपने लिए, और वहाँ का जो गार्ड था वो उन्हें बचाने के लिए आया। बच तो गए, लेकिन अगले स्टेशन पर उन्हें नौकरी से डिसमिस कर दिया गया। अब वो नौकरी उनके पास नहीं रही, अब वो बेरोजगार हो गए थे, बेकार हो गए थे। अब वो एक दूसरे शहर में आए, 6 सालों तक वे बेकार रहे। फिर एक शहर में आए जहाँ उनका एक मित्र रहता था, वहाँ पहुँचे। मित्र ने उनकी हेल्प की, अपने यहाँ रखा। एक दिन मित्र जिस फैक्ट्री में काम करता था, वो एडिशन भी थे, उनके साथ गए थे। वहाँ फैक्ट्री में एक बड़ी सी मशीन लगी हुई थी, अचानक से वो ख़राब हो गई, उसका मैकेनिक वहाँ मिल नहीं रहा था तुरंत ही। तो एडिशन क्योंकि वहाँ थे तो उन्होंने क्या किया, मशीन को तुरंत सही कर दिया। अब इससे क्या हुआ, मालिक खुश हो गया और मालिक ने एडिशन को एक नौकरी दे दी। उस नौकरी से एडिशन ने अपना जो भी पीछे उधार लिया था उसको भी चुकता कर दिया। आगे के जीवन को फिर से उन्होंने अपने नए सिरे से शुरू किया। अब उन्होंने 1877 यानी 1877 में उन्होंने एक आविष्कार करना शुरू किया। किस पर? ग्रामोफोन पर। ग्रामोफोन को उस समय कहते थे बात करने वाली मशीन, जो बात किया करती है, आज उसको हम कहते हैं ग्रामोफोन। तो अगले वर्ष ही उन्होंने उस मशीन का निर्माण कर दिया, यानी कि 1877 में उन्होंने स्टार्ट किया और अगले साल यानी कि 1878 में उन्होंने इसका आविष्कार कर दिया। अब उनका आविष्कार जो था वो सफल हो चुका था, इसलिए उन्होंने अब अगले साल ही यानी कि 1878 में ही उन्होंने क्या किया, लाइट का आविष्कार शुरू किया। लोगों ने जब सुना कि ये लाइट का आविष्कार करना चाहते हैं तो पहले तो वो हंसे उन पर कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन एडिशन ने लोगों से किया वायदा था, उन्होंने कहा कि मैं इस वायदे को अवश्य निभाऊंगा। अब 1878 में जब उन्होंने स्टार्ट किया तो उन्होंने बहुत सारे आविष्कार किए, लेकिन सभी क्या थे, असफल हो गए। 1200 एक्सपेरिमेंट्स के बाद यानी कि 1200 आविष्कार के बाद वो लाइट का आविष्कार करने में सफल हुए, यानी कि उन्होंने 1880 में लाइट का आविष्कार किया और अपनी प्रयोगशाला में उन्होंने चारों तरफ लाइटिंग ही लाइटिंग कर ली। तो इस तरीके से उन्होंने आविष्कार को किया और 1880 में जब उन्होंने आविष्कार कर दिया इसका, और इन्होंने इस तरीके से 4 सितंबर 1882 न्यूयॉर्क में क्या किया, लाइट का आविष्कार करके शो कर दिया था पूरे न्यूयॉर्क में। तो क्लियर है, 1880 में प्रयोगशाला यानी लेबोरेटरी के अंदर आविष्कार किया गया और 1882 में न्यूयॉर्क में किया गया। इसके बाद इनकी 1929 में ग्रामोफोन की सिल्वर जुबली मनाई गई और उसमें इन्हें प्रेसिडेंट के द्वारा इनवाइट किया गया था। वहाँ भी इनका ग्रांड मैनर से बड़ा स्वागत किया गया। लेकिन जब ये उठे वहाँ पर संबोधित करने के लिए राष्ट्रपति को, अचानक से ये बीमार पड़ गए और इनको एडमिट कराया गया और इस तरीके से ये काफ़ी टाइम बीमार भी रहे थे। तो इस तरीके से 18 अक्टूबर 1931, डेट से याद रखना है आपको, 18 अक्टूबर 1931 में इनकी संडे के दिन डेथ हो गई। इस प्रकार से एक महान व्यक्तित्व हमारे जीवन से, हमारे दुनिया से चला गया। लेकिन एडिसन ने एक बार कहा था कि मैं इस दुनिया के लिए ऐसा कोई आविष्कार नहीं करूंगा जो दुनिया को बर्बाद कर दे। मैं दुनिया को प्रकाश दूंगा, मैं दुनिया को खुशी दूंगा। इस प्रकार से उन्होंने ग्रामोफोन के द्वारा लोगों को खुशी दी और लाइट के द्वारा उन्होंने लोगों को प्रकाश दिया। तो आज हमें ऐसे ही बच्चों की आवश्यकता है जो अपने देश का नाम करें और अपने देश के लिए कुछ ना कुछ करते रहें। और एडिसन ने बीच में जब ग्रामोफोन और लाइट का हो गया था, उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध के समय में भी इन्होंने कुछ आविष्कार किए हुए थे। Thank you, bye.